Hello friends, welcome to my channel. तो अभी मैं फार्म आई हूँ और आज मैं आप लोग को sunflower, raspberry, corn and pumpkin का फार्म दिखाने वाली हूँ। तो मेरे वीडियो में बने रहिए, बहुत मज़ा आने वाला है आज के ब्लॉग में।
तो अभी हम लोग फार्म के मेन गेट पे आ गए हैं और यहाँ पे डेमो के लिए सनफ्लावर एंड pumpkin रखा हुआ है। और अभी हम लोग एंट्री फ़ी पे करके और फार्म के अंदर जाएंगे। देख सकते हैं काफ़ी बड़ा फार्म है जो कि 43 एकर्स में फैली हुई है। सबसे पहले हम लोग सनफ्लावर गार्डन में आए हैं और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दूर दूर तक सनफ्लावर की गार्डन है, क्योंकि अभी यहाँ पे सनफ्लावर का सीज़न चल रहा है। तो सारी सनफ्लावर खिली खिली नज़र आ रही है और काफ़ी सुंदर व्यू आ रहा है। ये सनफ्लावर की कली है और अभी ये रेडी नहीं हुई है और रेडी होगी तो इसमें से सनफ्लावर बाहर निकलेगी। यहाँ पे बहुत सारे वैरायटी के सनफ्लावर है जिसमें कि आप डिफरेंट डिफरेंट कलर के सनफ्लावर देख सकते हैं। यहाँ पे ये सनफ्लावर रेडी हो चुका है तो इसको आप ऑयल निकालने के लिए या फिर अलग-अलग पर्पस के लिए अब यूज कर सकते हैं। अभी हम लोग भुट्टा के गार्डन के साइड आ गए हैं। इधर एंट्रेंस है एंड इधर एग्जिट बनी हुई है। एंट्रेंस के साइड से हम लोग एंट्री कर रहे हैं। यहाँ पे लेन बनी हुई है तो आप अंदर जाके अच्छे से देख सकते हैं। भुट्टा भी यहाँ पे रेडी हो गया है तो अब आप इसको यूज़ में ला सकते हैं, ग्रिल करके या फिर कैसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। अभी हम लोग बटरफ्लाई गार्डन आए हुए हैं और यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर को मिक्स करके लगाया हुआ है। तो यहाँ पे बहुत सारी तितलियाँ रहती हैं और मधुमक्खियों का भी तांता लगा रहता है। अब हम लोग raspberry गार्डन आए हुए हैं और यहाँ पे बॉक्सेस रखे हुए हैं, जिसको भी चाहिए पिक करके अपना घर लेके जा सकता है। raspberry गार्डन भी काफ़ी दूर तक फैली हुई है। ये बेबी raspberry है और ये बड़ी हो गई है बट खाने के लिए रेडी नहीं है। और यहाँ पे ये जो raspberry है वो अब रेडी हो चुकी है, जिसको कि हम लोग खा सकते हैं। और यहाँ पे फार्मिंग के लिए इक्विपमेंट भी लगी हुई है। तो अभी हम लोग pumpkin गार्डन आ गए हैं और ये pumpkin गार्डन भी काफ़ी दूर तक फैली हुई है और यहाँ पे बहुत सारे pumpkin हैं जो कि रेडी हो चुकी है। यहाँ के लोग हैलोवीन सेलिब्रेशन के लिए भी pumpkin का यूज़ करते हैं। कैसी लगी मेरी फार्म की वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं।